यूपी की यादब चोरी ने बजा दिया टंका एक साथ हासिल किये दो गोल्ड मैडल और परिवार के साथ साथ परदेश का भी बढ़ा दिया मान परिवार में जश्न पडोसी कर रहे तारीफ सफलता के ये रास्ता इतना आसान भी नहीं था देखिये कैसे हासिल की पंपर सक्सेज और फिर गोल्ड मैडल्स पर किया गब जा कौन है ये बेटी और कहां से है इसका तालुक जिसकी तारीफ कर रहा पूरा प्रदेश और काबलियत को दिगच कर रहे हैं सलाम जिस उत्तर प्रदेश की पहचान अब तक अपरात को लेकर होती थी उसी यूपी की छोरियों ने अपने हुनर से ऐसा डंका बजाया है क्या पूरी दुनिया में प्रदेश का माथा गर्ब से उचा है लोग अब काबल बेटियों के नाम से प्रदेश को पहचानने लगे हैं वैसे तो तमाम छेत्रों में उत्तर प्रदेश का नाम उभर रहा है फिर चाहे वो चंद्रियान टू मिशन हो या फिर पहाडों पर तिरंगा फैराने की बात हो हर तरफ उत्तर प्रदेश का डंगा बज रहा है IAS और IPS भी बेटिया मन रही है और इसी कड़ी में एक और बेटी ने प्रदेश का मान बढ़ा दिया है यादब बेटी ने दो दो गोल मेडल हासिल कर उत्तर प्रदेश का हल्ला बोल कर दिया है जिस बेटी के हम बात कर रहे हैं ये उत्तर प्रदेश के मेनपुरी जिले से हैं और नाम है आकांचा यादव मेनपुरी की बेटी आकांचा ने जिले का नाम तो रोशन किया ही है पूरे प्रदेश को भी सम्मान दिया है आकांचा ने राश्ट्रिय विधी विश्य विध्याले एवं अनुसंधान संस्थान नालसर हैदराबाद में LLM की डिग्री हासिल करते हुए दो गोल्ड मैडल पर कपजा किया। आकांचा को दो गोल्ड मैडल दिये गया। ममतायादब ग्रहनी हैं बड़े भाई अंकेत आदब ने हाल ही में संग लोकसे बायोकी परिक्षा में सफलता हासिल की है। आकांचा का कहना है कि लक्षे बनाकर यद महनत की जाए तो किसी भी परिक्षा में सफलता जरूर मिलती है। आकांचा की इस सफलता पर D.I.O.S. सुधीर कुमार, S.D.I.O.S. रगरासिंग पाल समित तमाम दिगज लोगों ने बढ़ाई दी है। और आगामी भविश्च में सफलता की ऐसी उचाईयां छूती रहें ऐसी कामना भी की है। मैनपुरी की इस यादब छोरी की चर्चा अब पूरे प्रदेश में हो रही है और हर तरफ तारिफों के पुल बांदे जा रहे हैं। क्योंकि आगांग्छा ने सफलता के ऐसा सिखर ही चूमा है जो हर कोई नहीं चूँ सकता। ब्यूरो रेपोर्ट मीडिया हल चल।